bihar आपसे सवाल पूछ रहा है माननीय Amit Shah ji कि गुजरात के नौ जिले अमरेली, भावनगर, जामनगर, जूनागढ़, कच्छ, पोरबंदर, राजकोट, सुरेंद्रनगर, गिर सोमनाथ जिले को विशेष श्रेणी का दर्जा मिलेगा। महाराष्ट्र के विदर्भ और मराठावाड़ा को सुखाड़, ये ये मराठावाड़ा क्षेत्र को इनको सुखाड़ के नाम पर विशेष राज्य का, विशेष श्रेणी का मिला हुआ है और bihar के 28 जिले बाढ़ और सुखाड़ से प्रभावित हैं।
देश के गृह मंत्री Amit Shah अब से कुछ देर में bihar आने वाले हैं और bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात होगी। दरअसल ये मौका एक क्षेत्रीय परिषद की बैठक का है और यहाँ पर तीन राज्यों के और मुख्यमंत्रियों को पहुँचना था। हालाँकि जो अब तक जानकारी है उसके अनुसार एक भी मुख्यमंत्री नहीं आ रहे हैं, उनके प्रतिनिधि जो है वो bihar आ रहे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री नहीं है। मुख्यमंत्री में सिर्फ नीतीश कुमार ही होंगे और bihar में सरकार गिरने के बाद यह पहला मौका है जब Amit Shah के साथ नीतीश कुमार बैठक करने जा रहे हैं। कई तरीके के सियासी चर्चे भी हो रहे हैं। बात करेंगे जेडीयू से कि जो अटकलें लगाई जा रही है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और Amit Shah को लेकर, कुछ है इसमें सच्चाई?
नहीं, माननीय Amit Shah ji को इस बात का स्मरण होगा कि आदरणीय नरेंद्र मोदी ने कहा था कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जॉर्ज फर्नांडिस के बाद अगर कोई समाजवादी नेता है तो वो नीतीश कुमार जी हैं। तो इसका एहसास हुआ होगा होगा। 2015 में डीएनए का सवाल खड़ा किए थे, उसका एहसास होगा। और साथ ही साथ गारंटी गारंटी दिया था bihar को कि विशेष दर्जा, विशेष सहायता, विशेष पैकेज देंगे। इन तमाम तथ्यों को आज आदरणीय गृह मंत्री जी स्पष्ट करेंगे कि भाई हमने हमने क्या किया आपके लिए, bihar को जो वायदा किया था, इसलिए इसके कोई सियासी मायने नहीं है। और विभिन्न, और ये प्राचीन bihar, जो bihar, बंगाल, उड़ीसा और झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री को आना था, तो तो मंत्रिपरिषद की सामूहिक जिम्मेवारी होती है, कोई रिप्रेजेंट करेगा। और जो अभी एनसीआरबी का रिपोर्ट आया है, तो जो bihar जैसे राज्य ने जो उपलब्धि हासिल की है, इसकी भी चर्चा होगी।
ने कहा यह भी जा रहा है कि जैसे तीन सदस्य bihar से हैं, विजय चौधरी हैं, नीतीश कुमार हैं और संजय झा हैं, ऐसे में तेजस्वी यादव नहीं है, तो क्या किसी तरह की जो सियासी अटकलें हैं उस पर कोई सच्चाई है?
नहीं नहीं, कोई सियासी इसकी चर, मुझे जानकारी भी नहीं है, लेकिन bihar में इंडिया गठबंधन इंटैक्ट है। यहाँ कोई भी दिमाग लगाने वाला का दिमाग फेल कर जाएगा। यहाँ गठबंधन में कोई परेशानी नहीं है।
लेकिन जो Amit Shah आ रहे हैं तो क्या bihar का जो कुछ है विशेष राज्य का दर्जा, तो लगता है कि आपको मिल पाएगा?
यही तो सवाल हमसे उनसे पूछ रहे हैं कि bihar आपसे सवाल पूछ रहा है माननीय Amit Shah ji कि गुजरात के नौ जिले अमरेली, भावनगर, जामनगर, जूनागढ़, कच्छ, पोरबंदर, राजकोट, सुरेंद्रनगर, गिर सोमनाथ जिले को विशेष श्रेणी का दर्जा मिलेगा।
महाराष्ट्र के विदर्भ और मराठावाड़ा को सुखाड़, ये ये मराठावाड़ा क्षेत्र को इनको सुखाड़ के नाम पर विशेष राज्य का, विशेष श्रेणी का मिला हुआ है। और bihar के 28 जिले हैं बाढ़ और सुखाड़ से प्रभावित। कोसी क्षेत्र हमारा बाढ़ से पीड़ित है, टाल का इलाका जल प्रबंधन के लिए, और हम प्राकृतिक आपदा झेलते हैं। और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने अपने मुंह से 2014 में कहा मुजफ्फरपुर में कि नेपाल के नदियों से बाढ़ की सुरक्षा हेतु नेपाल से वार्ता कर हाई डैम बना करके बाढ़ का स्थायी समाधान करेंगे। पांच बार आदरणीय प्रधानमंत्री नेपाल जाते हैं, बाबा पशुपतिनाथ से मिलते हैं, नेपाल के राष्ट्राध्यक्ष से मिलते हैं, लेकिन हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं यह कहने के लिए कि नेपाल में हाई डैम बनाइए, bihar के लोगों को इससे मुक्ति मिल जाएगी बाढ़ से।
तो क्या आज लगता है कि इन सब बातों को कुछ फायदा होगा आज बैठक में कर रहने से, क्योंकि जल संसाधन मंत्री भी हैं?
अब देखिए भाई, बिल्कुल जल संसाधन मंत्री भी हैं और जो लोग हैं, मुझे जानकारी नहीं कि माननीय मुख्यमंत्री जी चाहे किसी की सरकार रहा हो, 2006 से हम लगातार राज्य हित में मांग करते रहे। भाई हमारा गुनाह क्या है सो बताइए ना। भाई भारत नेपाल सीमा पर आप 2016 से अब तक सड़क नहीं बना पा रहे हैं, तो कौन गुनाहगार इसके लिए होगा? bihar सरकार को पैसा नहीं दिया, नाबार्ड से हमने पैसा लेकर के ऋण लेके बना दिया। विशेष पैकेज आप बोले तो उदाहरण के रूप में बोल रहे हैं, कौशल विकास विश्वविद्यालय 1100 करोड़ का तो कोसी के नदी के अंदर बना दिया है कि पताल में है। हम लोग तो खोज रहे हैं सैटेलाइट से, कहीं मिलिए नहीं रहा है कि कहाँ पर है ये। और एग्रीकल्चर सेक्टर में तो इनका देख लीजिए, तीन हज़ार चौरानवे करोड़ में से 150 करोड़ 34 लाख रुपया दिए हैं। ये तो मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ, एक ही चावल काफ़ी होता है। कि पैकेज के नाम पर रीपैकेजिंग तो था ही, कि जो दिए हैं ये कब मिलेगा? लीलावती कलावती का कहानी है।
अच्छा, ये सवाल आप उठाते हैं, सुशील मोदी अक्सर कहते हैं कि पैसा इन लोग खर्च नहीं कर पाते हैं।
तो पैसा खर्च नहीं कर रहे हैं तो बजट का आकार कैसे बढ़ रहा है? जरा हम उन्हीं से ज्ञान ले रहे हैं। अब मोदी जी के बारे में हमको नहीं कुछ कहना है। मोदी जी अभी मध्य छिंदवाड़ा के लोग सब, सब सीट के वही इंचार्ज थे और सब जगह कांग्रेस जीत गई। मोदी जी जहाँ के इंचार्ज थे वहाँ बीजेपी हार गई।
चले बिल्कुल, तो हमारे साथ जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता सह एमएलसी नीरज कुमार थे। बड़े नेशन के साथ नमस्कार।